कर लेते हैं बाजार की चाल के साथ जहां पर नीचे से लगभख 300 अंकों का सुधार बाजार में आता वा दिखाये दे रहा है चौबिस से तीन सो के पास बाजार की चाल यहां पसे मठ्थी वे दिखाये दे रही है इतना ही नहीं अगर हम बैंक प्टी की बात करें तो लगभ आटो शेरों में दिखाए दे रहा है टारा मोटर्स फिलहाल भी हम देख रहे हैं लगभग पॉने चार परसंट की कमजोरी के साथ कारोबार कर रहा है फार्मा शेरों में आज बिकवाली दिखाए दे रही है यहाँ पर डॉक्टर एडीज आप देख सकते हैं सिपला आप दे बाजार की चाल निफ्टी के लिहाँ से फिलहाल काफी फ्लाट सेंसेक्स काफी फ्लाट लेकिन हरे निशान में दिखाए दे रहा है एक बार आपकी स्क्रीन पर हम इस घंटे के गेनोंस लेकर आएंगे निफ्टी के SBI Life और SBI हम देख रहे हैं साड़े तीन और तीन परसंट तक की तेजी के साथ यहां कारोबार हो रहा है बी एल एच्टी एफसी लाइफ आईशर आईसाइसाइब बैंक जैसे कुछ काउंटर्स हैं जहां पर लगबग धाई से तीन परसंट की तेजी के साथ कारोबार होता दिखाए दे रहा है और इस भी सेक्टर स्पेसिफिक अक्शन भी हमें जानना होगा हमारे साथ हमारे सायोगी अंच बिलवार जुट चुके हैं जो इस घंटे के सेक्टर्स और इस घंटे के मिडिर मार्केट के वॉल्यूम बस बताएंगे अंच यह बताईएगा हमें कि फ दे रहा है दरसर पिएस भी इंडेक्स इसका अगर चाट भी देखा जाया न तो पिएस भी बैंक का इंडेक्स अपने वन वीक हाई पर ट्रेट कर रहा है और अच्छा कुछ आपत सेशन से कंस्लिडेट कर रहा था वहां से ब्रेक आउट देकर ऊपर जाता हुआ नजर आ है इंडेक्स अगर इसमें हम स्टॉक भी देखे तो यहां पर सबसे पहले तो इंडेन बैंक नजर आता है तीन परसंट के अल्मूस देजी के साथ ट्रेट कर रहा है दरसल पिछले सेशन में ही स्टॉक ने अच्छा ब्रेक आउट दे दिया था वही पॉजिटिव मोमेंट पर जाएगा तो एक अच्छा ब्रेक आट एक अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम बनता हुआ नजर आ सकता है अब अगर वर्स परफॉर्मिंग सेक्टर के बात करें तो यहां पर हमें निफ्टी ओटो इंडेक्स नजर आता है जिसने के चार मेने के निचलिस तर को भी चु नजर आ रहे हैं चो दो से चार परसन के गिरावट के साथ ट्रेट कर रहे है अब अगर स्टॉक स्पेसिफिक बात करें तो स्टॉंग वॉल्यूम्स के लिस्ट में हमें यहां पर डॉक्टर रेडी नजर आता है टाटा मोटर्स और इंडिन ऑल जिससे इंडिन बैंक जिसे स्टॉक्स नजर आता है डॉक्टर रेडियो टाटा मोटर्स में ज्यादा बिक्वाली हो रही है भारी वॉल्यूम के साथ तो यहां पर इंवेस्टर का सिंटिमेंट काफी बेरिश होता हुआ नजर आता है जबकि इंडिन बैंक की बात करें तो यहां पर अच्छी तीजी मारूति सुदूकी तो सेम वॉल्यूम जोसे कॉंसिप्ट यहां पर है SBLF आयशम मोटर में अच्छे वॉल्यूम अच्छे डिलिवरी भेस वॉल्यूम के साथ ट्रेड हो रा है तो मारूति सु०ूकी में विक्वाली के साथ ट्रेड हुताव नजर आ रहा है आज मारुती के रिजल्स भी है जिसके चलते हैं स्टॉक आज थोड़ा फोकस में है और दबाव में नज़र आ रहा है तिन स्टॉक पर नज़र रखे शुक्रियान शुक्र पूरे मेड़े मार्केट आक्शन की हाईलाइट्स बताने के लिए और श्पीच हमारे साथ बाजार की चाल पर बात करने के लिए निरव चेरा एवी पी डिरिवेटिव टेकनिकल रिसर्च इनमलबंग भी जुर गये है निरव आपका स्वागत है हमारी इस खास पेशकरश में और चलिए बाजार की चाल पर राय लेंगे आपसे और यह बताइएगा कि जिस तरह से हमें PSU Banking में फिलहाल अगर action दिखाई दे रहा है आज के सित्र की अगर हम बात करें इसे आने वाले सित्रों में कितना किस कडर pan out होता हूँ आप देखते हैं? यहां से देखिए Nifty, Bank Nifty अगर बात करें, specifically Bank Nifty तो जादा Shorts built up थे specifically PSU Banking Space में और वही अभी लग रहा है, you know, की Shorts कट रहे हैं वहां से तो likes of SBI, Bank of Baroda, Canera Bank यह सब अभी लग रहे हैं कि यहां से अच्छा चल सकते हैं going forward क्योंकि काफी समय से, you know, sideways से थोड़े stocks में selling आ रहा था, last 2 महिने में underperforming थे, अब जाके यहां से reversal in place है, बढ़िया reversal charts बने हैं specifically in SBI, Canera Bank and Bank of Baroda, I believe यहां से यह तीनों lead करेंगे rally in the PSU Banking Space और at least 5-7% upset दिखा सकते हैं in the next 2-3 trading sessions, तो यहां से यह तीन stock आप बाइं कर सकते हैं with a 2% stop loss. All right, इस बीच, बाजार के लिए अब क्या दाइरा आपके मुताबिक? Yes, तो देखें, बाजार में, निफ्टी में अगर देखें, तो 24-100 प्रूफ to be a good support area and यही support, 2-3 महने पहले निफ्टी ने लिया था और वहां से अच्छा bounce खाया था, वहां से 26,000 तक गया, तो this is a strong support area और बढ़िया support लेके bounce खाया है निफ्टी ने, chances है अब यहां से 50-day moving average तक निफ्टी जा सकती है, जो कि करिब-करिब 25,180 के पास में है future में, तो वो levels तक probably future bounce कर सकता है, but near term में 24,500 एक resistance area रहेगा, वो जैसे ही पार करते हैं, aggression और बढ़ जाएगा और वहां से अच्छा बड़ा move आ सकता है, so at this point of time current level से बाइग करें, सारे ही जो indicators है, oversold zone में है और वहां से गूम रहे है उपर की तरफ, जो कि एक बहुत बढ़िया sign है, तो यहां से बाइन करें, गीचे में 24,100 आपका stop loss रहेगा, 25,000 तक के आपको targets नजर आ सकते हैं, आने वाले 60 दिनों में, near term 24,500 is your first target in the next couple of days, bank nifty में 50,500 से बहुत बढ़िया bounce खाया है, this is the third time यह bounce खाया है पिछले दो महिनों में bank nifty नहीं था, जबकि stocks थोड़े गिरे थे no doubt, but bank nifty index ज़ादा गिरा नहीं था, तो यह level से third time support आना, बहुत बढ़िया sign है, this becomes a rock bottom support area for bank nifty and for longs, और मेरे इसाब से यहां से एक अच्छी buying देखी जा सकती है, 50 day moving average भी तोड़ा है bank nifty ने, अब जो अगला level है 50 to 800 का, वहां तक at least यह buying sustain हो सकती है, ऐसा दिख रहा है, तो bank nifty अब ज़रूर buy करिएगा with a stop loss of 51,400 औरट. जी, अगर हम auto share की बात करें, तो अगर आपने record high से देखेंगे, तो करीब 10 सिद लेकर 30% का आज पास से गिरावट हो चुकी है, और इस गिरावट के पीछे 3-4 वजे हैं, एक reason तो यह है कि valuation काफी ज़्यादा स्ट्रेच हो गये थे, अभी भी महिंगे है valuation, दूसरी चिंता यह है कि कहने कहीं मांग को लिकर तनाव है और डीलर्स के पास inventory बढ़ती जा रही है, और यहीं हम अगर हम festive season के बात करें, तो वो रोनक हमने गाड़ियों के शोरूम में नहीं देखी हैं, जो आम तोर पर हम देखते हैं, तो अचानक से फर्राटा रफतार से slow lane में आती उससे भी शेरों को सपोर्ट मिला नहीं है, बजाज आटो की जब नतीजे आये थे, आपको याद होगा कि नतीजे के साथ साथ उन्हों ने जो guidance दिया था, guidance के बाद specially two wheeler space में थोड़ा सा mood खराब होता हुआ दिखा, और अब हम देखने की कमजोरी लगातार बढ़ रही है इन्वेंट्री भी लगातार हाई है, 67,000 के आसपास के इन्वेंट्री थी जो बढ़के हो गई है, 77,000 के आसपास, तो निश्चे तोर पर एक slowdown की भी चर्चा चल लई है आटो सेग्मेंट में, जिसमें के हमने कोरोना के बाद कमाल के रफ़तार देखी थी, FI25 के पहली चमाई में, PV में जो ग्रोथ है वो रही है, 0.5% की एक परसंट की भी ग्रोथ नहीं है, हाला कि उमीद ये की जा रही है कि H2 जाने की दूसरी चमाई में ग्रोथ पिक अप करेगी, लेकिन वो भी पहले जो 5-8% की रेंज दी थी सियाम ने, जो कि आटो कंपनिय अब वो गाइडेंस को ट्रिम करके 5% का कर दिया गया है, तो ये भी चिंता कहने के ही कंपनी के लिए है, कंपनियां डिसकाउंट दे रही हैं, काफी जादा ओफर्स दे रही हैं, गिफ्ट दे रही हैं, बावजूद इसके हम देखने कि इस शोरूम में इस तेवारों की सी गिरावट आ गई है, और अगर हम शिखर से, अगर हम शिवरों में गिरावट की बात करें, तो बजाज ऑटो करीब 24% नीचे आया है, हीरो मोटो में 23% की गिरावट है, टीवेस ऑटो थोड़ा सा कम चला था टीवेस मोटर, लेकिन जो गिरावट है उपरी इस तरह से 18% की हो चुकी है, टाटा मोटर्स में 30% की, मारूती म 18%, इसके लावा M&A में 16% और हिंदी जो की रिसेंटले इस लिस्टेट कंपरी है, ये भी अपने हाई से करीब 10% नीचे आके कारोबार कर रहा है, अप्रेल 2020 से अगर बात करें, तो आटो इंडेक्स 430% चला है, जबकि हैं में करीब 900% का, बारूती सुजुकी में 186%, बजाज आटो में करीब 400%, हीरो मोटो में 200%, टीवेस मोटर में 860% और आईसर मोटर में 273% के आसपास की, हमने उच्छाल देखी है, तो बहुत तेज रफतार से चले थे, अब कहने कहीं, डिमांड को लिकर चिंताएं हैं, इ हम लोग निरफ चेडा से जुड़ते हैं हमारे आज के महमान, और निरफ यह जो अटो सेक्टर पर पूरी रिपोर्ट आपने सुनी होगी, आपका क्या विश्टेशन है और फिलहाल के लिए क्या रणनी थी इसके असर के मुताबिक, आपके अवाइट करिए, आटो सेक्टर बहुत सारे स्टॉक्स में टॉप काइंड ओ फॉर्मेशन बन चुकी है, और ब्रेकडाउन आचुका है, तो आइवुड सजेस्ट कि यहां से आप अप अटलीस करेंट लेवल से बाइंग ना करें, थोड़ा डाउंसाइड आ सकता ह है, स्टॉक्स लाइक हीरो मोटर, टाटा मोटर, M&M, बजाज आटो, इन स्टॉक्स में, इवन मारूति, इन स्टॉक्स में, ब्रेकडाउन आया है, प्रॉबबबली नदर, यूना, टेनाट परसेंट का फॉल आ सकता है, तो आइव ज़स्जेस्ट के थोड़ा वेट करें, वो फॉल, वो प्ले आउट होने दीजे, जो प्ले आउट होगा प्रॉबबली और आट-दस दिन, प्रॉबबली फिफ्टीन डेज में प्ले आउट होना चाहिए, उसके बाद एक बाउंस एक्स्पेक्टेड है, मगर तब-तब के लिए, यूना, वेट और नीचे में ही आट-दस देख रहे हैं कि मारुति की भी नंबर आ रहे हैं फिलहाल के बल मुनाफ़िक का आखड़ा देखाई दे रहा है, जो की तीन हजार करोड के पार जाता हूँ दिखाई दे रहा है, आपने अपने लिए अपने नंबर पर क्या अंक्लन लगा था और वैसे तो फॉर आपको ज्यादा बेटर बता पाएंगे, इस पॉइंट मैं सिफ टेक्निकली बेसिस पे चार्ट देख के बता पाऊंगा, तो देखे चार्ट नेगेटिव है, जो मुनाफ़िकी उमीद थी उसे थोड़ी से नीचो यहां पर नंबर आ रहे हैं, बट फिर भी मारुति के नं को हमें यही समाब करना होगा.